वीडियो लाइक जरूर कर लीजिए और ऐसे वीडियो लगातार फ्री में पाने के लिए चैनल को तुरंत सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को जरूर टैप कर लीजिए ताकि आगे भी सारे वीडियो आपको मिलते रहे। यूट्यूब में फॉलो करते हैं तो प्लीज ये वाला फ्री टेलीग्राम चैनल जरूर ज्वाइन कर लीजिएगा। सारे नोटिफिकेशन, सारे अपडेट यहीं पे आते हैं, ध्यान रखिए।
Hello everyone, welcome to study for civil services backup channel. मेरा नाम सुमेधा ग्रेरी है और पॉलिटी के सेशन में हम डिस्कस कर रहे थे मॉर्ले मिंटो रिफॉर्म या INDIAN COUNCIL ACT OF 1909, ठीक है, जिसको मॉर्ले मिंटो रिफॉर्म भी कहते हैं। अब इसे मॉर्ले मिंटो रिफॉर्म कहते क्यों हैं? क्योंकि दिस, uh, इस समय जो हमारे सेक्रेटरी ऑफ स्टेट थे भारत के, वो कौन थे? लॉर्ड मॉर्ले थे, ठीक, और वाइस रॉय ऑफ इंडिया थे मिंटो, ठीक है। इस नाते इनको क्या बोला जाता है? इसको मॉर्ले मिंटो रिफॉर्म, ठीक है। अब गोपाल कृष्ण गोखले जी क्या करते हैं, मिलते हैं मॉर्ले से इंग्लैंड में और एम्फेसिस करते हैं कि हमारा जो, आ, हमें कुछ नए रिफॉर्म्स लाने की ज़रूरत है गवर्नमेंट, गवर्नमेंट में, ठीक है। और जो इलीट क्लास के मुस्लिम्स हैं, यानी जो एजुकेटेड मुस्लिम्स हैं, वो जो है मिलते हैं किससे? लॉर्ड मिंटो से, ठीक है। ये जो इलीट क्लास के मुस्लिम्स हैं, इनको लीड कौन करता है? आगा खान। ये मिलते हैं लॉर्ड मिंटो से और क्या करते हैं, डिमांड करते हैं separate electorate for Muslims and representation in excess of their numerical strength in view of the value of the contribution in October 1906। क्या डिमांड करते हैं कि हमें एक सेपरेट इलेक्ट्रोड चाहिए, किसके लिए? मुसलमानों के लिए, उनको वो अलग से वोट दें, ठीक है, उनका एक अलग से रिप्रेजेंटेशन हो, पूरे अलग से उनका एक कंट्रीब्यूशन हो पूरा इस प्रोसेस में, ठीक है। अब क्या होता है, अलाउ कर दिया गया चीज़ है, ठीक है। अब क्या होगा, नंबर बढ़ जाता है किसका, number of members in the central legislative council 16 से हो जाते हैं 60, ठीक है। ये बहुत इंपॉर्टेंट है कि 16 से 60 हो गए, कितने बढ़ जाते हैं, 16 से 60 हो जाते हैं, ठीक है। ये था आपका। अब आ जाते हैं कि it retain the official majority in the Central Legislative Council but allowed the Provincial Legislative Council to have non-official majority. In total, non-elected majority was there in provincial councils since some of the non-official members were nominated. अब कुछ non-official जो लोग थे, जो nominated थे, वो कहाँ पे present थे? वो provincial councils में थे, ठीक है। Legislative Council में आपके सारे official members हुआ करते थे, ठीक है। It enlarged the deliberative functions of the Legislative Council at both the levels. For example, members were allowed to ask supplementary questions, move resolutions on the budget and so on. No discussion on foreign policy or on relations with the princely state were permitted. अब क्या था कि जो मेंबर्स थे वो क्या थे, बजट पे जो है क्या कर सकते थे, सवाल पूछ सकते थे, मतलब सप्लीमेंट्री क्वेश्चंस पूछ सकते थे, कुछ रेजोल्यूशन मूव करना है वो भी कर सकते थे, किस पे, बजट पे और आगे की चीज़ों पे, पर वो किसी भी तरीके का कोई भी डिस्कशन नहीं कर सकते थे, किस पे, फॉरेन पॉलिसी पे, ठीक है। फॉरेन पॉलिसी पे किसी भी तरीके का डिस्कशन करना क्या था, बैन था, ठीक है। It provided for the first time the for the associations of India With the Executive Council of the Viceroy and Governor. Satyendra Prasad Sinha Satyendra Prasad Sinha became the first Indian to join the Viceroy Executive Council. अब ये बहुत इंपॉर्टेंट यहाँ पे पॉइंट आता है इस एक्ट के तहत कि इस एक्ट की वजह से क्या हुआ, इंडियंस क्या हुए, रिप्रेजेंट किए या फिर पार्ट हुए किसके, वाइसरॉय की काउंसिल के, वाइसरॉय की एग्जीक्यूटिव काउंसिल के। और कौन बना ऐसा पहला भारतीय जिसने वाइसरॉय की एग्जीक्यूटिव काउंसिल को ज्वाइन किया? तो सत्येंद्र प्रसाद सिन्हा जी बने first Indian to join the Viceroy's Executive Council. ठीक है, किस पद के लिए इनकी नियुक्ति की गई थी? He was appointed as an law member. ठीक है, उनको एज अ लॉ मेंबर की तरह जो है नियुक्त किया गया था। Two Indians were nominated for the Council of Secretary of State for Indian Affairs. दो इंडियन को, को और क्या किया गया था, नॉमिनेट किया गया था किसके लिए? To the Council of State, to the Council of the Secretary of State for Indian Affairs. Indian Affairs की जो काउंसिल थी सेक्रेटरी ऑफ स्टेट की, उसमें दो इंडियंस को नॉमिनेट किया गया था। ठीक, तो सत्येंद्र प्रसाद सिन्हा क्या बने थे? पहले भारतीय बने थे जिन्होंने पहले भारतीय बने थे जिन्होंने क्या किया था, रिप्रेजेंट किया था किस, सॉरी, पहले भारतीय बने थे जो पार्ट थे किसके, वाइस रॉय के एग्जीक्यूटिव काउंसिल के। ठीक है, अब ये एक्ट ने क्या किया, it introduced a communal representation for Muslims by accepting the concept of separate electorate. क्या हुआ, जो उन्होंने आगा खान एलिट मुस्लिम्स ने क्या किया था, एक प्रस्ताव रखा था कि उन्हें सेपरेट इलेक्ट्रोड चाहिए, तो वो क्या हुआ, एक्सेप्ट कर लिया गया। ठीक है, under this the Muslim members to be elected by the Muslims voters. अब क्या था इस एक्ट के तहत कि मुस्लिम मेंबर जो इलेक्ट होंगे वो केवल उनको चूज करने वाले केवल और केवल मुसलमान ही होंगे, मुस्लिम वोटर्स ही होंगे। ठीक है, thus the act legalised communalism and Lord Minto became the father of communal electorate. Very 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 important line. अब क्या हुआ, क्योंकि इस एक्ट ने सेपरेट इलेक्ट्रोड का प्रावधान ला दिया, तो क्या इसने कम्युनलिज्म को क्या किया, लीगलाइज्ड कर दिया, और लॉर्ड मिंटो क्या बने, फादर ऑफ कम्युनल इलेक्ट्रोड। ठीक है, लॉर्ड मिंटो क्या बनते हैं, Lord Minto came to be known as the father of communal electorate. It provided for the separate representation of Presidency Corporation, Chamber of Commerce, universities and zamindars. अब क्या था, सेपरेट रिप्रेजेंटेशन हर जगह ही होने लगा, मतलब प्रेसिडेंसी कॉर्पोरेशन में भी, चैम्बर ऑफ कॉमर्स में भी, यूनिवर्सिटी, जमींदार, हर जगह क्या हुआ, मुस्लिम्स का एक सेपरेट रिप्रेजेंटेशन होने लगा। ठीक है, तो ये जो एक्ट है INDIAN COUNCIL ACT 1909 या फिर मॉर्ले मिंटो रिफॉर्म, दो चीज़ों के लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। एक तो कम्यू-, इसने क्या किया, सेपरेट इलेक्ट्रोड ला दिया, लीगलाइज कर दिया कम्युनलिज-, कम्युनलिज्म को, और लॉर्ड मिंटो क्या, अ, किस तरीके से जाने ला-, जाने जाने लगे, known as the father of communal electorate. ठीक है, और सत्येंद्र प्रसाद सिन्हा बने पहले भारतीय जिन्होंने क्या ज्वाइन किया, वाइसरॉय की एग्जीक्यूटिव काउंसिल। तो इस एक्ट के तहत क्या हुआ कि भारतीय जो है वाइसरॉय के गवर्नर्स के एग्जीक्यूटिव काउंसिल्स को क्या कर सकते थे, ज्वाइन कर सकते थे। ठीक, तो ये सच, अ, ये जो है एक्ट यहाँ पे समाप्त होता है। आज का सेशन भी एंड करते हैं। I hope आपको समझ में आया होगा। कोई भी डाउट हो तो प्लीज़ कमेंट सेक्शन में कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। और अभी तक अगर आपने चैनल को लाइक शेयर सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ कीजिए और बेल बटन को प्रेस करना ना भूलिए। Thank you so much for watching.